हलो अब्रीवान देजी सलोनी वेलकम टू स्मार्ट लाणीड सलोनी आज हम बात करेंगे गवाट मास रूल टी बारे में बाट मास का फुल डिस्क्रिप्षन देखेंगे B स्टैंड्स पॉर ब्रेकेट्स O स्टैंड्स पॉर ओफ D स्टैंड्स पॉर डिविजन M stands for multiplication A stands for addition S stands for subtraction B stands for brackets of D stands for division M stands for multiplication A stands for addition S stands for subtraction अब हम कुछ questions करेंगे बॉडमास rule लगाकर यहाँ पी एक question है 8 प्लस 9 multiplied 20 divided by 5 minus 3 बॉडमास rule में सबसे पहले आता है bracket इस question में bracket नहीं है आगी दिखते है off off नहीं है फिर आता है division यहाँ पी division ही तो सबसे पहले हम डिवाइट करेंगे 8 प्लस 9 multiply 20 divided by 5 4 minus 3 अब आएगा multiplication 8 प्लस 9 पोर जा 36 minus 3 फिर addition 36 प्लस 8 44 minus 3 44 minus 3 41 answer second question है 27 प्लस 27 divided by 3 bracket में 1 plus 8 पहले bracket solve करेंगे बौर्ड मास रुल के according 27 प्लस 27 divided by 3 bracket solve करेंगे 8 प्लस 1 9 वो bracket open हुआ तो यहाँ multiply का sign अब division आएगा 27 प्लस 27 as this divide 3 into 9 यह division हाँ में करना है 27 प्लस 3 9 प्लस 27 multiply है 9 अब multiplication 27 प्लस 99 जा 81 अब दोनों को add कर देंगे 718 8 9 10 108 answer third question है 96 डिवादीट पैट वल bracket में 9 बाइट और 4 बाइट दिवादीट बाइट 2 बाइट 96 डिवादीट बाइट वल bracket सौल करेंगे पहले 9 बाइट off की जगे लगेगा multiply 4 बाइ 3 और division को हम change करेंगे multiplication में तो ये reverse हुझाएगा 3 बाइ 2 96 डिवादीट बाइट बाइ 12 अब अंदर की सारी टर्म्स को हम सौल करेंगे 3 बन जा 3 3 जा 9 4 बन जा 4 2 जा 8 3 3 जा 9 डिवादीट बाइ 2 2 जा 4 रिमेनिंगे 96 डिवादीट बाइ 12 ये multiplication में 9 बाइ 4 अब पहले डिवाद होगा 96 डिवादीट बाइ 12 8 इंटू 9 बाइ 4 4 2 जा 8 2 9 जा 18 अंसर I hope you like my video If you like my video do like, share and subscribe